Hello everyone, welcome to StudyIQ, welcome to the series of gc leong. आज हम gc leong के अंदर एक नया चैप्टर डिस्कस करने वाले हैं और चैप्टर का नाम होगा क्लाइमेट। आई होप क्लाइमेट के बारे में जब आप स्टडी करते हो तो काफी सारी प्रॉब्लम आपको फेस होती होंगी, लेकिन इस चैप्टर के डिस्कशन के बाद में आपको वो प्रॉब्लम फेस होना बंद हो जाएंगी। You will not be facing any kind of problem related to the chapter of climate. तो चलिए हमारे डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज हमारे पास इंपॉर्टेंट क्या चीज है डिस्कशन में, right? Let's start. So right there आपका चैप्टर का नाम होगा क्लाइमेट। तो वैसे तो आपने प्रीवियस चैप्टर में देखा था कि वेदर और क्लाइमेट में क्या डिफरेंस होता है। Weather day to day condition है, लोकल कंडीशन है, किसी एरिया के अंदर क्या होगा, लोकलाइज होगा। लेकिन क्लाइमेट की जब हम बात करते हैं तो वो पर्टिकुलर बेसिकली एक ब्रॉड एरिया और ब्रॉड टाइम पीरियड के लिए होता है। काफी लंबे टाइम पीरियड की ऑब्जर्वेंस के बाद में एक रीडिंग देते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, क्लाइमेट बोलते हैं। तो simply what I can say, अब क्लाइमेट जो है वो अलग एरिया में अलग-अलग होगा। अब आपका सवाल होगा कि सर क्लाइमेट की रीडिंग आपने देखा कि एवरेज काफी लॉन्ग एरिया की लॉन्ग टाइम की हमने रीडिंग ली, लेकिन ऐसा क्या फैक्टर, अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि ऐसा क्या फैक्टर है जो आपके क्लाइमेट की रीडिंग को इंपैक्ट करता होगा, व्हाट इज द फैक्टर, वो एक फैक्टर मुझे बता सकते हो क्या आप जो आपके क्लाइमेट की रीडिंग को इंपैक्ट करता होगा, बता सकते हो? डेफिनेटली आप बता सकते हो। देखो एक ऐसा फैक्टर वो है आपका insolation, incoming solar radiation. Actually हमारी नेचर के अंदर जो भी फिनोमिना होते हैं वो सारे आपकी सोलर रेडिएशन के अकॉर्डिंग डिटरमाइन होते हैं। सोलर रेडिएशन ये डिसाइड करती है कि कौन सा एरिया ठंडा होगा, कौन सा गर्म होगा। सोलर रेडिएशन हमें डिसाइड करती है कि इवेपोरेशन ज्यादा होगा, कम होगा। इवेपोरेशन के अकॉर्डिंग ही हमारा रेनफॉल भी डिसाइड होता है। तो डेफिनेटली हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है सोलर रेडिएशंस के बारे में जानना, ताकि वो हमें बता सके कि एक्चुअली क्लाइमेट की जो आउटकम्स होंगी वो किस टाइप की हो सकती हैं। तो चलिए डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि क्लाइमेट की आउटकम क्या होंगी। तो क्लाइमेट को स्टडी करने के लिए सबसे पहले हमें अंडरस्टैंड करना पड़ेगा एटमॉस्फेयर को, क्योंकि क्लाइमेट के अंदर जो भी फिनोमेना होते हैं these are run by atmosphere. कौन रन करता है उनको? एटमॉस्फेयर स्पेसिफिकली उसको रन करता है। तो डेफिनेटली अगर एटमॉस्फेयर रन करेगा तो हमें पहले एटमॉस्फेयर के बारे में अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। कैन यू टेल मी कि एटमॉस्फेयर कैसे या फिर है क्या चीज, व्हाट इज एटमॉस्फेयर? एक सिंपल सी लैंग्वेज में अगर मैं बात करूं तो atmosphere is nothing but it is a blanket of gases surrounding the earth. ठीक है, अर्थ है अपना टेरेस्ट्रियल सरफेस है, ओशियन सरफेस है, इसके सराउंडिंग में जो आपका गैसियस पार्टिकल्स हैं उनका एक ब्लैंकेट जो बना हुआ है वो ब्लैंकेट ही क्या कहलाता है, आपका एटमॉस्फेयर कहलाता है। तो सिंपली अगर स्पीकिंग कि गैस जो होंगी उनका एक ब्लैंकेट होगा, वही हमारे पास क्या कहलाएगा, एटमॉस्फेयर कहलाएगा। तो right here atmosphere around the earth is commonly known as जो एयर है जो रिटेन करके रखी हुई है by the gravitation force of earth. Earth के ग्रेविटेशन फोर्स से जो आपकी एयर रिटेन की हुई है वही हमारा एटमॉस्फेयर कहलाता है।
अब एटमॉस्फेयर क्या कब तक एंड होता है? देखो ऐसा माना जाता है कि एटमॉस्फेयर वैसे तो बहुत ज्यादा हाइट तक नहीं जाता और मोस्टली जो गैसेज हैं आपकी वो लो हाइट तक ही रहती हैं, लेकिन फिर भी 600 माइल्स जो है हमारा वो मैक्सिमम लिमिट मानी जाती है, उसके बाद में हमारे एटमॉस्फेयर खत्म हो जाता है। तो फिर क्या आता होगा? फिर आता है आपका स्पेस। फिर क्या आएगा? फिर आएगा आपका स्पेस। तो मतलब एटमॉस्फेयर के बाद में हमारे पास मिलता है स्पेस देखने को, राइट। चलिए अब एटमॉस्फेयर की डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स होती हैं, क्योंकि आप ये देखेंगे एटमॉस्फेयर के अंदर जो गैसेस हैं, नाइट्रोजन भी है, ऑक्सीजन भी है और हाइड्रोजन भी है, आर्गन भी है, मतलब काफी सारी मल्टीपल गैस, हीलियम भी है। तो मतलब काफी सारी मल्टीपल गैसेस हैं। वो सब गैसेस उतने ही वेट की तो नहीं होंगी, कुछ गैसेस ऐसी हो सकती है जो हैवी हैं, कुछ गैसेस ऐसी होंगी जो काफी लाइट है। जैसे कि आप एक एग्जांपल देखो, अगर मैं ऑक्सीजन की बात करूं तो ऑक्सीजन काफी हैवी गैस है, अगर मैं नाइट्रोजन की बात करूं नाइट्रोजन काफी हैवी गैस है, लेकिन अगर मैं हीलियम की बात करूं, आर्गन की बात करूं तो ये काफी लाइट गैसेस हैं। इसीलिए हर एक गैस जिसका वेट अलग है, मतलब कुछ गैसेस हैवी हैं कुछ लाइट हैं, जो हैवी गैसेस होंगी वो हमेशा बॉटम पे रहती हैं, लोअर लेयर में रहेंगी, जो लाइट गैसेस रहेंगी वो हमेशा ऊपर रहेंगी। मतलब ये हुआ कि एटमॉस्फेयर को उनकी डेंसिटी के बेसिस पे हम डिफरेंट डिफरेंट लेयर के अंदर डिवाइड कर सकते हैं। जो लेयर होंगी आपको देखने को मिलेगा, कुछ लेयर जैसे कि पहली लेयर जो है उसको ट्रोपोस्फेयर बोलते हैं, ठीक है। फर्स्ट जो आपकी एटमॉस्फेयर की लेयर है जो बिल्कुल ग्राउंड के टच में है उसको हम क्या बोलते हैं, ट्रोपोस्फेयर के नाम से जाना जाता है। अब जो पहली लेयर है जो आपकी ट्रोपोस्फेयर कहलाती है, इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट फिनोमिना टेक प्लेस होते हैं। मतलब मैं ये बोलूंगा कि जो हम वेदर के अंदर रेनफॉल देखते हैं, थंडरस्टॉर्म देखते हैं, हेल स्टॉर्म देखते हैं, जो भी हमारे क्लाइमेटिक सिस्टम होता है उसमें जैसे day to day weather change होता है वो सारी चीजें आपके ट्रोपोस्फेयर से ही कोरिलेट करती हैं। मतलब बाय एनी मीन मैं यही बोलूंगा कि ट्रोपोस्फेयर उसके लिए अकाउंटेबल है। कैसे अकाउंटेबल है उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखो ट्रोपोस्फेयर जो लेयर है उसके अंदर जो इंसुलेशन है वो सबसे ज्यादा होता है, क्योंकि सन जैसे हमें एनर्जी देता है वो अर्थ सरफेस पे पहुंचती है, अर्थ सरफेस उसको एब्जॉर्ब करके वापस रिफ्लेक्ट बैक करता है और उसी से हीटिंग स्टार्ट होती है। तो वो हीटिंग जो प्रोसेस है वो सारा आपके किसके अंदर हुआ, ट्रोपोस्फेयर में हुआ। दूसरा, जो सन की लाइट आती है और उससे हीटिंग होती है तो you know very well कि उससे वेपर्स तो बनते होंगे, और अगर वेपर्स बनते हैं तो वो वेपर्स जाते कहाँ हैं? वेपर भी अपने आप में क्या है, काफी हैवी गैसेस हैं, और हैवी है तो वेपर्स भी क्या करते हैं, आपके लोअर एटमॉस्फेयर के अंदर सिचुएट करते हैं। Vapours also situate in lower atmosphere, तो मतलब ट्रोपोस्फेयर के अंदर आपके वेपर्स भी सिचुएट करते हैं, और वेपर्स होंगे तो डेफिनेटली आपके क्लाउड की जो फॉर्मेशन होती है वो भी आपके ट्रोपोस्फेयर में होगी। नियरली 78% नाइट्रोजन और 21% ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन जो है आपका वो ट्रोपोस्फेयर के अंदर देखने को मिल जाती है। लेकिन एक चीज इंपॉर्टेंट है जो आपको यहाँ पे समझनी चाहिए, वो ये है कि जैसे जैसे हम हाइट पे जाते हैं, मतलब ट्रोपोस्फेयर की हाइट जैसे जैसे इंक्रीज होगी वैसे वैसे टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है। तो temperature decreases as we increase height in the troposphere. अब आपको लग रहा होगा कि सर हाइट इंक्रीज करने से तो मुझे ऐसा लगता है कि हम सन के पास जा रहे हैं, और अगर ऐसा है तो फिर टेम्परेचर कैसे डिक्रीज हो पा रहा है? मतलब we are moving towards sun और फिर टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा है। तो ये बिल्कुल सही डाउट होगा। देखो होता क्या है कि जब हम टेम्परेचर की बात करते हैं ना, तो इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर टेम्परेचर जो है वो तभी इंक्रीज होता है जब आपके अर्थ का सरफेस टेम्परेचर बढ़ जाए। मतलब सन से जो डायरेक्ट सनलाइट आती है ना, वो शॉर्ट वेवलेंथ होती है, और शॉर्ट वेवलेंथ लाइट कभी भी हीटिंग इफेक्ट नहीं देती। Once it is absorb by the surface, जब वो लॉन्ग वेवलेंथ में कन्वर्ट हो जाती हैं, फिर वो वापस से जाती हैं, तब वो हीटिंग इफेक्ट देती हैं। मतलब सोर्स ऑफ हीटिंग क्या है? Earth surface. Source of radiation क्या है? वो सनलाइट है। अब हो गया ट्रोपोस्फेयर। ट्रोपोस्फेयर के बाद जो नेक्स्ट लेयर आती है आपकी, वो आती है स्ट्रेटोस्फेयर। स्ट्रेटोस्फेयर जो लेयर है आपकी वो काफी रेरिफाइड है, मतलब इसके अंदर जो गैसेस होती हैं वो रेरिफाइड गैसेस होती है, कोई स्ट्रॉन्ग गैसेस इसके अंदर देखने को नहीं मिलती हैं, काफी रेरिफाइड गैसेस होती हैं। इसकी लिमिट 50 माइल्स तक देखने को मिल जाती है और काफी कोल्ड होता है यहाँ पे। लेकिन स्ट्रेटोस्फेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट एक एस्पेक्ट से है, और वो इसलिए कि यहाँ पे हमारे पास क्या होता है, ओजोन लेयर होती है। चलिए फटाफट बताइए कि ओजोन लेयर का हमारे लिए क्या यूटिलाइजेशन है। क्या ओजोन लेयर हमारे लिए कोई काम की है? ये एक पोल्यूटिंग एजेंट की तरह ओजोन लेयर काम करती है। तो आप डिफरेंस बताना है मुझे कि क्या ओजोन लेयर हमारे लिए यूजफुल है या नहीं है। अब जो स्ट्रेटोस्फीयर है इसकी एक अलग प्रॉपर्टी है ट्रोपोस्फीयर से डिफरेंट। क्या ट्रोपोस्फीयर में हुआ क्या, हाइट बढ़ी, टेम्परेचर कम हुआ। लेकिन जब हम ओजोनोस्फीयर तक पहुंचते हैं या फिर ओजोन लेयर तक पहुंचते हैं तो स्ट्रेटोस्फीयर में हाइट बढ़ने के साथ साथ में टेम्परेचर जो है वो बढ़ना शुरू हो जाता है। ठीक है, कब तक? जब तक बढ़ता रहेगा जब तक हम ओजोन लेयर को क्रॉस नहीं कर देते। मतलब यहाँ पे जो पैटर्न है <clears throat> टेम्परेचर के डिक्रीज होने का वो कुछ अलग होता है जो आपके ट्रोपोस्फीयर में देखने को मिलेगा। मतलब there is something which is different. Next क्या होता है, मीजोस्फीयर। मीजोस्फीयर भी हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट लेयर है। हालांकि इसमें गैसेस तो ना के बराबर ही हैं, लेकिन फिर भी मीजोस्फीयर हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है। कारण क्या है, मीजोस्फीयर जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है उसका सबसे बड़ा कारण ये है कि जो हमारे मीटियोराइट्स आते हैं, ठीक है, जो मीटियोराइट्स आते हैं वो आपके क्या हो जाते हैं, मीजोस्फीयर के अंदर फ्रिक्शन के थ्रू बर्न आउट हो जाते हैं। मतलब ये हुआ कि मीजोस्फीयर हमें मीटियोराइट से प्रोटेक्ट करता है ताकि वो अर्थ सरफेस तक ना पहुंच पाए और हमारे पास कोई भी नुकसान जो है वो देखने को ना मिले। फिर आता है आपका थर्मोस्फीयर लेयर जो कि आयनोस्फीयर भी कहलाती है, और ये लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट यूं है क्योंकि रेडियो कम्युनिकेशन जो है हमारा वो यहां से होता है। तो रेडियोस्फीयर, रेडियो कम्युनिकेशन के लिए, सैटेलाइट कम्युनिकेशन के लिए हमारी जो ये लेयर है वो काफी इंपॉर्टेंट है। And finally exosphere. Exosphere is nothing, मैं ये बोलूंगा स्पेस के बीच में और एटमॉस्फेयर के बीच का जो ट्रांजिशन है वही आपका एक्सोस्फीयर कहलाता है। तो ये तो हुई आपके एटमॉस्फेयर की लेयर, बट आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि एटमॉस्फेयर के अंदर इंसुलेशन किस तरीके से वर्क करता है और ऐसे क्या-क्या फैक्टर हैं जो आपके इंसुलेशन को इंपैक्ट करते हैं। बट उससे पहले ये तो जान लें कि ये इंसुलेशन वर्ड हम किसके लिए यूज कर रहे हैं। इंसुलेशन जो वर्ड है वो प्रॉपरली यूज होता है आपकी जो सनलाइट आ रही है।
जो सन रेज आपके पास पहुंचती हैं उनके लिए हम क्या यूज करते हैं वर्ड इंसोलेशन। तो दो sun rays which are reaching towards the earth, उसके लिए हम क्या वर्ड यूज कर रहे हैं, इंसोलेशन। अब सन से जो इंसोलेशन आता है ना, वो अलग-अलग टाइप की रेडिएशंस की फॉर्म में आता है। There are three different type of radiations जो सन से हमारे पास डायरेक्टली रिसीव होती है। पहली रेडिएशन होती है जिसको हम विजिबल रेडिएशन बोलते हैं। विजिबल रेडिएशन का मतलब क्या हुआ? विजिबल रेडिएशन का मतलब हुआ ऐसी रेडिएशन जिसको हम देख सकते हैं। होता है ना, सनलाइट आती है, हम उसको आसानी से देख सकते हैं, वो होती है आपकी विजिबल रेडिएशन। इसके बाद में आपकी रेडिएशन होती है अल्ट्रावायलेट रेडिएशन। अल्ट्रावायलेट और इंफ्रारेड रेडिएशन ये हमारे पास महसूस नहीं होती, मतलब हम इनको देख नहीं सकते, लेकिन स्टिल ये रेडिएशन भी हमारे पास अर्थ सरफेस पे पहुंचती हैं। तो इन टोटल हमारे पास जो सन से रेडिएशंस आ रही हैं वो सारी रेडिएशन क्या होती है, शॉर्ट वेवलेंथ में होती है। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, शॉर्ट वेवलेंथ में सन के रेडिएशन का होना। इस कैरेक्टर को समझना, ये कैरेक्टर बहुत ज्यादा काम आने वाला है आपके। ये जो इंसुलेशन होता है, ये जो रेडिएशन होती है, ये शॉर्ट वेवलेंथ होती है। मतलब शॉर्ट वेवलेंथ रेडिएशन की एक प्रॉपर्टी होती है कि वो कभी भी आपको हीटिंग इंपैक्ट नहीं देंगी। Once they will be absorb by earth and then it will be reflected back, at that time इनकी वेवलेंथ जो है वो लॉन्ग वेवलेंथ हो जाती है। अब लॉन्ग वेवलेंथ जो रेडिएशंस है वो हमें हीटिंग इंपैक्ट देती हैं। इसलिए आपने कभी महसूस किया होगा जब आप सर्दी के टाइम पे, सर्दी के टाइम पे आप छत पे जाके, टेरेस पे जाके खड़े हो जाते हो, सनलाइट आती है, आपको गर्मी महसूस नहीं होती, गर्म महसूस नहीं होता। लेकिन once it is absorb by the earth, और अर्थ जब गर्म हो जाती है तो फिर वो रिफ्लेक्ट बैक करना शुरू करती है और तब आपको हीटिंग स्टार्ट होती है, तब आपको थोड़ा सा गर्म महसूस होना स्टार्ट होता है। तो मतलब ये डिफरेंस जो है यहाँ पे आपको नजर आता है किसमें, शॉर्ट वेवलेंथ में और लॉन्ग वेवलेंथ के अंदर, right, that is there. Okay, that's great. मतलब someone is from, uh, Bangladesh is watching the video, that is great, it is knowledgeable if for you, then you can watch. हाँ, अब इसको समझते हैं कि अगर मान लो मैं आपसे पूछूं, आंसर बताना कि जो सन से लाइट आ रही है क्या वो सारी लाइट आपके अर्थ सरफेस पे पहुंच जाती है या फिर कुछ गड़बड़ होती है बीच में? कोई ऐसा है क्या, जैसे इंडिया के अंदर करप्शन इतना ज्यादा है कि गवर्नमेंट वहां से पैसा भेजती है विलेज के डेवलपमेंट के लिए, बीच में इतने सारे अधिकारी बैठे होते हैं कि वो पैसा खा जाते हैं। तो सिमिलर चीज क्या सन के साथ भी होती है कि सन की जो लाइट है जब अर्थ के सरफेस पे पहुंचती है तो बीच में वो गायब हो जाती है या सारी सनलाइट पहुंच जाती है? डेफिनेटली आपका आंसर क्या रहेगा सर, सारी सनलाइट तो नहीं पहुंचती, कुछ सनलाइट तो बीच में गड़बड़ कर जाती होगी। हम देखते हैं कि एक्चुअली वो कितनी सनलाइट हमारे पास आती है। देखो, जो आपकी सन से रेडिएशंस आती है ना, उनमें से करीबन करीबन 35% रेडिएशंस वो क्या होती हैं, डायरेक्टली रिफ्लेक्ट बैक हो जाती हैं। मतलब हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर डस्ट पार्टिकल हैं, गैसेस हैं, उनसे टकराती हैं और वापस से रिफ्लेक्ट बैक हो जाती हैं। तो ये आपकी 35% लाइट तो डायरेक्टली रिफ्लेक्ट बैक हो गई। बच गया एक 14% जो लाइट है वो क्या हो जाती है, वहीं पे एब्जॉर्ब हो जाती है। एटमॉस्फेयर इसको क्या कर लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा। अब 35 प्लस 14 मतलब हुआ 49, तो रिमेनिंग कितना हुआ 51%। 51% लाइट जो है हमारे पास अर्थ के ऊपर पहुंचती है। तो आउट ऑफ टोटल सनलाइट हमारे पास अर्थ सरफेस पर सिर्फ और सिर्फ कितना पहुंचता है, 51% सनलाइट ही अर्थ के सरफेस पे पहुंच पाती है। सारी सनलाइट अर्थ के सरफेस पे नहीं पहुंचती। अब अगर सनलाइट सारी सरफेस पे नहीं पहुंचती, पहुंची पहुंची, अब ये 51% जो सनलाइट है, क्या सन से जो लाइट आई वो सारी अर्थ अपने पास रखेगा? नहीं, हमेशा हीट जो है वो ट्रांसफर होती है। कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि आपकी जो हीट है वो अर्थ अपने पास रख ले। अर्थ सिर्फ सर्टेन टाइम के लिए अपने टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए एब्जॉर्प्शन करता है और बाद में उनको ट्रांसफर करता है। अब सवाल आता है कि सर ट्रांसफर होता कैसे है हीट का? तीन मोड होते हैं जिससे हीट ट्रांसफर होता है। एक को बोलते हैं कंडक्शन, एक बोलते हैं कन्वेक्शन, एक बोलते हैं रेडिएशन। समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन होते हैं। देखो कंडक्शन का मतलब क्या होता है। मान लो आपके पास में एक आयरन रोड है, इस एंड से आपने पकड़ा और उस एंड को आपने गर्म करना शुरू किया, तो आपने ये रियलाइज किया होगा कि ये वाला एंड भी गर्म हो जाता है। इसको बोलते हैं कंडक्शन। कैसे हुआ? क्योंकि ये एंड जो है वो सॉलिड था और सॉलिड के एनर्जी ट्रांसफर होती चलेगी, पार्टिकल ट्रांसफर नहीं हुआ, कंडक्शन हो गया। कन्वेक्शन की बात करूं तो कन्वेक्शन में होता है कि कोई भी चीज खुद हीटअप होती है और फिर खुद से मूव भी करती है। जैसे कि आपने बकेट के अंदर रोड लगा के देखा होगा, जब बकेट में हम रोड लगाते हैं और पानी गर्म करते हैं तो आप देखोगे छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स ऊपर आ रहे होते हैं, या फिर आप गैस पे पानी गर्म करते हो तब भी ऐसा ही होता है कि छोटे छोटे जो मॉलिक्यूल्स हैं गर्म होके लाइट हो जाते हैं और हल्के हो जाते हैं तो ऊपर आ रहे होते हैं। तो वो हो गया आपका क्या, कन्वेक्शन। तीसरी चीज आती है रेडिएशन, जो अभी मैं बात कर रहा था कि अगर कोई भी मीडियम नहीं है बीच में तो डायरेक्टली क्या होंगी, सनलाइट हमारे पास आ रही है वो रेडिएशन की फॉर्म में, जिसको कि सोलर रेडिएशंस बोलते हैं। तो मतलब सिंपल है, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन। अगर आप कभी भूल जाओ तो आप इसको इस तरीके से याद रख सकते हो। मान लो अभी मैं क्लास ले रहा हूं और आप सारे लोग ऑफलाइन क्लास में बैठे होते तो फिर कितना अमेजिंग होता ना कि अगर आप सारे लोग बैठे होते और मान लो कि लास्ट में किसी का नाम लो, अर्पिता का नाम लेते कि अर्पिता को मैंने ये पेन ट्रांसफर करना होता तो how can I do that, मैं कैसे कर सकता हूं इसको? डेफिनेटली मैं इस तरीके से कर सकता हूं इसको कि ये पेन मैं फर्स्ट स्टूडेंट को दूंगा जो हो सकता है प्रतिभा होंगे, उसके बाद में कोई और होगा, गगन होंगे, एंड सो ऑन। इस तरीके से ट्रांसफर होता जाएगा और पेन और लास्ट में अर्पिता के पास पहुंच जाएगा। तो ये आपका एक मेथड हुआ जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, एनर्जी को ट्रांसफर कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज ध्यान रखना, आप सभी लोग अपने प्लेस पे बैठे थे और मैंने ये पेन को ट्रांसफर कर दिया, इसको बोलते हैं कंडक्शन, मतलब पार्टिकल मूव ना करे लेकिन एनर्जी ट्रांसफर हो जाए। दूसरा होता है कन्वेक्शन। कन्वेक्शन में क्या होता है, मैं खुद वहां पे जाता और अर्पिता को ये पेन दे देता, या फिर अर्पिता को बुलाता और ये पेन दे देता। मतलब क्या हुआ, पार्टिकल भी मूव कर रहा था और आपकी क्या हो गया, ये डायरेक्शन जो है, मतलब ये एनर्जी जो है वो भी मूव कर रही है। कन्वेक्शन में ऐसा ही हुआ, जब आप गैस पे गर्म कर रहे थे पानी को तो उस टाइम पे क्या हुआ, मॉलिक्यूल्स भी मूव कर रहे थे, साथ साथ में एनर्जी भी मूव कर रही है, ये हुआ कन्वेक्शन।
और रेडिएशन अगर मान लो क्लास में कोई नहीं तो मैं ये पेन क्या कर सकता हूं, फेंक सकता हूं, डायरेक्टली कैच कर लेगा जो स्टूडेंट है। तो कैच करेगा अगर स्टूडेंट तो डेफिनेटली वो क्या होगा, बीच में वैक्यूम था इसलिए रेडिएशन हुआ, तो ये आपका मोड ऑफ ट्रांसफर होगा रेडिएशंस का। तो ये कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशंस जो हैं वो आपके देखने को मिल जाते हैं। That is a quite simple way, ठीक है। अब देखो जब ऐसा होता है ना तो आपकी सनलाइट, आपको ऐसा फील हो रहा होगा सर वो तो लैंडमास पे भी आती है और सनलाइट तो वाटर बॉडी पे भी आती है। लेकिन एक चीज हमेशा याद रखना, वाटर बॉडी जो है वो बड़े लंबे टाइम में गर्म होती है, लेकिन जब मैं लैंड मास की बात करता हूं ना तो लैंड मास बहुत जल्दी गर्म हो जाता है। उसका सबसे बड़ा कारण पता क्या है? एक तो स्पेसिफिक हीट है नो डाउट, दूसरा कारण ये भी है कि जब सनलाइट आपके वाटर बॉडी पे गिरती है ना तो वो सनलाइट काफी ज्यादा पेनिट्रेट करती है, मतलब काफी डेप्थ पे जाती है। लेकिन उसके अपोजिट अगर मैं बात कर लूं लैंड मास की, तो लैंड मास पे सनलाइट की डेप्थ ज्यादा नहीं होती, लैंड मास पे तो सरफेस पे ही रहती है, तो सरफेस हीटअप हो जाता है। इसीलिए सरफेस हमेशा जल्दी हीटअप होता है और जल्दी ही क्या हो जाता है, कूल डाउन। लेकिन उसके अपोजिट अगर वाटर बॉडी की बात करें, it take lot of time to get heat up और it take lot of time to get cool down, दोनों ही चीज में इसका काफी ज्यादा टाइम लगता है। अब हम उन एलिमेंट्स की बात करने वाले हैं जो एलिमेंट क्या करेंगे, आपके क्लाइमेट को, फैक्टर को अफेक्ट करते हैं। तो बेसिकली देखो काफी सारे ऐसे फैक्टर्स होते हैं, उसमें टोपोग्राफी भी है, जैसे अभी अभी हमने देखा कि भाई वाटर है या लैंड है वो भी तो हमारे पास क्लाइमेट को डिसाइड करता है, मॉइस्चर कम है या ज्यादा है वो भी क्लाइमेट को डिसाइड करता है, स्लोप कैसा है, हाई एल्टीट्यूड है, लो एल्टीट्यूड, मतलब काफी सारे ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो हमारे क्लाइमेट को डिसाइड करते हैं। तो उन एलिमेंट्स के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो देखो यहाँ पे क्या होगा, हम टेम्परेचर के बारे में देखेंगे और टेम्परेचर के हिसाब से ही हम देखेंगे क्योंकि टेम्परेचर हमारे क्लाइमेट को वेरी करवाता है, चेंज करवाता है। तो वैसे टेम्परेचर होता क्या है? टेम्परेचर तो एक सेंसिटिविटी होती है, डिग्री ऑफ हॉटनेस या कोल्डनेस। किसी भी एरिया की डिग्री ऑफ हॉटनेस या कोल्डनेस को हम क्या बोलते हैं, टेम्परेचर बोलते हैं। कोई बॉडी हॉट है, कोई बॉडी कोल्ड है, उसका टेम्परेचर है। तो आपकी एक सेंसिटिविटी, सेंसिटिविटी जो है, आपका सेंसिटिव एरिया जो है, दैट इज ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस का है। अब ये जो हॉटनेस और कोल्डनेस है वो कैसे होगी, कैसे चेंज हो जाती है? आपके इवेपोरेशन से, आपके कंडेंसेशन से, आपके क्लाउड फॉर्मेशन से। ये, ये चीजें जो हैं वो डिसाइड करती है कि किसी पर्टिकुलर एरिया का टेम्परेचर कैसा होगा। जैसे कि आपको याद होगा या आपने महसूस भी किया होगा ऐसा कि जब स्वेटिंग होती है ना बॉडी पे, तो अगर हल्की सी हवा चल रही होती है तो आपको धीरे ठंडा लगने लग जाता है। कारण क्योंकि इवेपोरेशन होगा तो बॉडी टेम्परेचर कम हो गया। इट्स क्वाइट सिंपल, समझ रहे हो? तो मतलब क्या हुआ, ये सिंपल सा प्रोसेस है, इवेपोरेशन से आपका कंडेंसेशन से आपका किसी अदर रीजन से आपका क्या हो जाएगा, टेम्परेचर जो है वो वेरी करता है। इवन प्रेसिपिटेशन से भी आपका टेम्परेचर वेरी करता है। जैसे कि मान लो इवेपोरेशन चलता चला गया, क्लाउड फॉर्मेशन हुआ और फिर क्या हो गया आपका प्रेसिपिटेशन हुआ, तो उस केस में भी हमें देखने को मिलेगा कि टेम्परेचर वेरी करता है। भाई क्लाउड फॉर्मेशन हो गया तो हमें पता लगता है सनलाइट आना बंद हो जाती है। जब सनलाइट आना बंद हो गई तो डेफिनेटली इंसोलेशन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो ये सिंपल सा प्रोसेस नजर आता है जो हमें इसके अंदर हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो मतलब टेम्परेचर जो है वो ये डिसाइड भी करता है कि हमारी रेनफॉल होगा या नहीं होगा। टेम्परेचर ये भी डिसाइड करता है कि रेनफॉल होगा या नहीं होगा। कैसे? अगर मैं एयर को दो एयर पैकेट लूँ ना, एक एयर पैकेट कूल है और एक एयर पैकेट वार्म है, तो जो कूल एयर पैकेट होता है उसकी मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी होती है कम, लेस मॉइस्चर। जो वार्म होगा उसकी हाई मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी होती है। जैसे आप एसी को ले लो, एयर कंडीशनर में क्या होता है, टेम्परेचर कम, इसीलिए तो बाहर हमें क्या करना पड़ता है, ड्रेनेज पाइप लगाना पड़ता है ना, क्योंकि ठंडी हवा मॉइस्चर होल्ड नहीं कर सकती, लेकिन गर्म जो मॉइस्चर एयर होगी वो मॉइस्चर होल्ड कर सकती है। तो टेम्परेचर ने डिसाइड किया ना कि प्रेसिपिटेशन होगा या नहीं होगा। इसीलिए तो ऐसा होता है कि काफी बार हम क्या देखते हैं, जब सर्दी का टाइम होता है तो हमारी गाड़ी का जो सरफेस होता है उसके ऊपर काफी सारे वाटर ड्रॉपलेट मिलते हैं हमें सुबह। कैसे? क्योंकि सरफेस ठंडा था, एयर ठंडी हो गई, उसकी मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी कम हो जाएगी, वो डिपॉजिट कर देगी। लेकिन सर्दी के टाइम पे ऐसा होगा, गर्मी में ऐसा कभी नहीं होगा, क्योंकि गर्मी में वो सरफेस क्या हो गया, गर्म, और गर्म हो गया तो गर्म एयर तो मॉइस्चर को होल्ड कर सकती है। क्वाइट सिंपल, ठीक है। Can you repeat one more time? देखिए कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन। कंडक्शन में पार्टिकल मूव करते हैं, एनर्जी भी मूव करती है। कंडक्शन के अंदर, कंडक्शन के अंदर पार्टिकल मूव नहीं करेगा, एनर्जी मूव करेगी। रेडिएशन में मीडियम नहीं होता, आपकी एनर्जी डायरेक्ट ट्रांसफर होती है। How natural vegetation affect the temperature, बिल्कुल आएगा अर्पिता, अभी अभी देखेंगे हम कि कैसे डिसाइड करता है। लेकिन हाँ, स्टिल हमारे पास अब फैक्टर्स देखेंगे हम कि वो टेम्परेचर को कैसे डिसाइड करते हैं, but still temperature is simply कि डिग्री ऑफ हॉटनेस या कोल्डनेस के बारे में बात करेंगे हम। तो सबसे पहला फैक्टर जो कि आपके टेम्परेचर को इन्फ्लुएंस करता है वो होता है लैटिट्यूड। आपको पता है कि अर्थ को हम अलग-अलग लैटिट्यूड में डिवाइड करते हैं। कुछ होते हैं इक्वेटोरियल जो जीरो डिग्री पे होगा, कुछ आपका नॉर्दर्न पोल 90 डिग्री नॉर्थ तक जाएगा और कुछ आपका 90 डिग्री साउथ तक जाएगा। तो 90 डिग्री नॉर्थ या 90 डिग्री साउथ ये एक आपकी हाई लैटिट्यूड हो गए हैं, और इसके अलावा हमारे पास जीरो डिग्री लैटिट्यूड है। अब एक चीज देखना यार, जो जीरो डिग्री लैटिट्यूड है वो ऐसा एरिया है जो एम्पल सनलाइट रिसीव करता है। सन का अपरेंट मूवमेंट रहता है, क्योंकि अर्थ क्या है, टिल्टेड है अपने एक्सिस पे। अर्थ जब 23.5 से टिल्टेड है तो सन का ऐसा लगता है हमें कि अपरेंट मूवमेंट है, ठीक है। और सन के अपरेंट मूवमेंट की वजह से सम टाइम इक्वेटर पे ज्यादा सनलाइट आती है, some time tropic of cancer पे, फिर कैप्रिकॉर्न पे। बट ये तीन एरिया ही ऐसे हैं, मतलब ट्रॉपिकल एरिया ही ऐसा है जिसके पास में एम्पल सनलाइट आई है। अगर मैं अदर एरिया की बात करूं, टेम्परेट जोन की, फ्रीज जोन की, ये तो एरिया ऐसे है जहां पे सनलाइट बहुत कम है। तो मतलब मेरे पास ये डिसाइड करेंगे किसी प्लेस के ऊपर लैटिट्यूड क्या है। अगर वो प्लेस इक्वेटोरियल पार्ट में है तो उसके अंदर टेम्परेचर ज्यादा होगा, अगर वो प्लेस आपके टेम्परेट एरिया में है तो उसका टेम्परेचर क्या होगा, बेसिकली कम होगा। तो क्वाइट सिंपल। सेकंड, एल्टीट्यूड। अब एल्टीट्यूड जैसे आपका माउंट एवरेस्ट देखो यार, माउंट एवरेस्ट पे हम क्या करते हैं, फ्रीज्ड है, फुल कवर्ड ऑफ आइस है, कैसे है आप बताओ कैसे है? देखो सिंपल सा प्रोसेस है। अभी हमने देखा था कि डायरेक्ट जो सनलाइट आ रही थी वो आपका हीटिंग इंपैक्ट नहीं दे रही थी। Once it is absorb by earth, और फिर अर्थ जो है आपका हीटिंग इंपैक्ट दे रही है। अब जब अर्थ हीटिंग इंपैक्ट दे रही है तो I can say ना कि आपके माउंट एवरेस्ट तक, माउंट एवरेस्ट तक अर्थ तो बहुत दूर हो गई, और दूर हो गई तो अगर एनर्जी सोर्स दूर है तो डेफिनेटली वो एरिया क्या हो जाएगा, फ्रीज होगा। भाई हम क्या करते हैं, जब आपका सर्दी के टाइम पे आपका जो हीटर लगा होता है, अगर आप उससे दूर खड़े हो जाते हो तो सर्दी लगती है, पास जाओगे तो हीटिंग होती है। अर्थ का सरफेस हीटिंग दे रहा है, अगर आप माउंट एवरेस्ट पे चले गए हो तो डेफिनेटली आपको क्या लगेगा, ठंडी लगेगी। तो इस केस में हमें पता लगता है कि जैसे जैसे हम हाइट पे जाते हैं तो आपका हीटेड एरिया अर्थ होगा वो काफी दूर हो गया, ये फ्रीज कंडीशन देखने को मिल जाएगी। अपार्ट फ्रॉम दिस अगर मैं बात करूं तो क्या होगा, अब हाइट के साथ में टेम्परेचर क्या हो गया, डिक्रीज हो रहा है ना, इसको लैप्स रेट के नाम से जानते हैं। तो मतलब हाइट के साथ जैसे टेम्परेचर डिक्रीज होता है it is known as lapse rate, ठीक है, क्वाइट सिंपल। चलिए नेक्स्ट है कॉन्टिनेंटलिटी। आप ये देखिए, कोई ऐसा एरिया उठाइए जिसका टेम्परेचर काफी हाई या काफी लो होता हो, विंटर में काफी लो और सर्दी में, सॉरी गर्मी में काफी हाई। मैं कह सकता हूं डेजर्टिक एरिया, डेजर्टिक एरिया या फिर दिल्ली का एरिया, अंबाला का एरिया, ये एरिया ऐसे हैं जो कॉन्टिनेंटलिटी के इफेक्ट में आते हैं। मतलब वही बात कि कॉन्टिनेंट जो है बड़ी जल्दी हीटअप होता है, वाटर बॉडी बहुत टाइम लेती है हीटअप होने में। सिमिलरली कॉन्टिनेंट कूल भी जल्दी होता है, वाटर बॉडी काफी टाइम लेती है कूल होने में। इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी ऐसा सरफेस एरिया जो आपका लैंडमास से है, लैंडमास से अटैच है, वो जल्दी ही हीटअप होगा और जल्दी आपका कूल डाउन हो जाएगा। उसके अपोजिट वाटर बॉडी है तो डेफिनेटली वो काफी देर में कूल डाउन होगी, काफी देर में हीटअप होगी। तो ये कॉन्टिनेंटलिटी का इंपैक्ट जो है इसके ऊपर टेम्परेचर पे देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट है ओशियन करंट। देखो ओशियन करंट जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है वार्म ओशियन करंट, एक होता है कोल्ड ओशियन करंट। हमने प्रीवियस लेक्चर के अंदर इसको पढ़ा भी था, ठीक है, जब ओशियन करंट वाला लेक्चर पढ़ा तब हमने पढ़ा भी था। तो ओशियन करंट हुए आपके दो टाइप के, वार्म और कोल्ड। तो वार्म करंट क्या टेम्परेचर को इंक्रीज नहीं करेंगे? बिल्कुल करेंगे। देखो यहाँ पे एक करंट है, नॉर्वेजियन करंट बोलते हैं इसको, ठीक है, नॉर्वेजियन करंट। ये करंट बहुत इंपॉर्टेंट है नॉर्वे की इकोनॉमी के लिए, पता है क्यों? क्योंकि ये वार्म करंट है और ये नॉर्वे के जो पोर्ट है ना उनको डीफ्रीज करता है। वैसे नॉर्वे का पोर्ट, क्योंकि पोर्ट एरिया और किसमें है, पोलर रीजन में है, तो डेफिनेटली वो फ्रीज होना चाहिए। लेकिन ये क्या करते हैं, ये जो करंट जाता है ये गल्फ स्ट्रीम से होते हुए जाएगा और ये कर, गर्म करंट होता है, वार्म होता है, ये मेल्ट कर देता है इसको, इसलिए यहाँ पे इजिली एक्सपोर्ट इंपोर्ट हो सकता है, तो दैट इज गुड। इसी तरीके से Gulf of Mexico, Gulf Stream जो है वो भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, वो क्या करती है, आपका वार्मनेस देती है। कैलिफोर्निया करंट कोल्डनेस देता है। तो मतलब ये हुआ कि करंट का, ओशियन का करंट ये डिसाइड करेगा कि आपका क्या होगा, टेम्परेचर कम होगा या ज्यादा होगा। ऐसी आपकी विंड भी डिसाइड करती है। कैसे? इंडिया में दो टाइप की विंड होती है, एक होता है आपका साउथ वेस्ट विंड और एक होता है आपका नॉर्थ ईस्ट विंड। जो आपकी नॉर्थ ईस्ट विंड होती है उसको साइबेरियन विंड के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अब आपको याद आया होगा कि साइबेरियन विंड तो मतलब सर सर्दी में चलती है, तो वो विंड हुई ना कूल, और इसके अपोजिट साउथ वेस्ट विंड जो है वो वार्म होती है, वो हमारे पास काफी सारा एनर्जी जो है वो दे देती है, टेम्परेचर को इंक्रीज करती है। तो दैट इज क्वाइट सिंपल।
नेक्स्ट अभी स्लोप। देखो कोई भी माउंटेन रेंज जो है अगर उसका स्टीप स्लोप है ना, अगर वो स्टीप स्लोप है तो वो बहुत ही जल्दी अपने टेम्परेचर को चेंज कर लेती है, रैपिडली अपने टेम्परेचर को चेंज करती है। अगर उसके अपोजिट आपका क्या है, जेंटल स्लोप है, तो उस केस में आपका टेम्परेचर जल्दी से मॉडिफाई नहीं होता। आप यहाँ पे देखो यार, स्लोप का किस तरीके से एंगल बनता है। मान लो जैसे सनलाइट है, ठीक है, सनलाइट अगर एंगल पे आ रही है तो काफी बड़े एरिया में स्प्रेड होती है, लेकिन सनलाइट अगर ऑब्लिक ऑब्लिक्यू की बजाय, एंगल की बजाय आपका 90 डिग्री पे वर्टिकल है, तो उस केस में क्या होगा, आपका कम एरिया के अंदर सनलाइट स्प्रेड होगी। यहाँ टेम्परेचर हाई होता है, यहाँ टेम्परेचर लो होता है। यही तो कारण है जिसकी वजह से नून टाइम पे हमें क्या होता है, हाई टेम्परेचर फील होता है, बहुत गर्मी लगती है। कारण क्योंकि सन ओवरहेड होता है तो हमें ज्यादा गर्मी लगती है। तो बस स्लोप भी अगर उसी एंगल पे है तो वो हीटिंग ज्यादा हो जाएगी, अदरवाइज हीटिंग क्या होगी, कम होगी। तो दैट इज देयर, तो ये पॉसिबिलिटी है। अब देखो यही प्रोसेस क्या होता है आपकी वैलीज के अंदर भी होता है। वैलीज में क्या होता है, नाइट टाइम में वैलीज में क्या होगा, सनलाइट तो नहीं होगी, सनलाइट नहीं होगी तो यहाँ पे वार्म एयर बची हुई है, लेकिन ये एयर कूल हो चुकी है, ये कूल एयर नीचे आती है और वार्म एयर को कंपेल करके ऊपर भेज देती है। तो मतलब अब हाइट पे जाएंगे तो टेम्परेचर क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। इसको टेम्परेचर इन्वर्जन के नाम से जानते हैं। लैप्स रेट होता है कि हाइट पे जाएं और टेम्परेचर कम हो, टेम्परेचर इन्वर्जन होता है कि हाइट पे जाएं और टेम्परेचर बढ़े, तो that process is known as temperature inversion. तो वो भी एक कंडीशन है। तो मतलब यस, ये आपका स्लोप है, शेल्टर है, एस्पेक्ट है, ये डिसाइड करते हैं कि कैसे डिसाइड होगा आपका टेम्परेचर। अब आ गया नेचुरल वेजिटेशन। देखो दो एरिया ले लो, एक एरिया ले लिया मैंने एरिड एरिया, ठीक है, ओके, एक एरिया लिया मैंने इक्वेटोरियल एरिया। इक्वेटोरियल पे आपका कैसे फॉरेस्ट है, इक्वेटोरियल पे फॉरेस्ट है आपके डेंस फॉरेस्ट है, एवरग्रीन फॉरेस्ट है। लेकिन अगर मैं एरिड रीजन की बात करूं तो वहां पे तो स्कैंटी फॉरेस्ट है। उस केस में सनलाइट डायरेक्टली सरफेस पे पहुंचती है और सरफेस को हीटअप करती है। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, ये जो डेंस फॉरेस्ट है ये खुद सनलाइट को एब्जॉर्ब करते हैं और आपका फोटोसिंथेसिस करते हैं, मतलब they doesn't allow the light to reach at the surface area. तो सरफेस एरिया हीटअप नहीं होगा, और हीटअप नहीं होगा तो डेफिनेटली टेम्परेचर क्या रहेगा, कंपैरेटिवली कम रहेगा। तो ये सिंपल सा प्रोसेस आपका वेजिटेशन का होता है और सॉइल का होता है, जो ये डिसाइड करता है कि टेम्परेचर किसी पर्टिकुलर एरिया में कैसे होगा। इवन एक और चीज सुनो, आपकी जो लाइट कलर की सॉइल होती है ना, वो उसका टेम्परेचर, लाइट जो सॉइल होगी वो ज्यादा रिफ्लेक्शन करती है, मतलब उसका टेम्परेचर कम होगा। जो डार्क सॉइल होगी उसका टेम्परेचर क्या होता है, ज्यादा होता है, क्योंकि वो लाइट को एब्जॉर्ब ज्यादा करती है। ऐसी ही है जैसे कि सिंपली आपका कलर होता है, भाई क्लॉथ का जो कलर होता है वो भी तो डार्क कलर होगा तो एब्जॉर्प्शन ज्यादा होता है, लाइट कलर है तो रिफ्लेक्शन ज्यादा होगा, तो हॉट और कोल्ड हो जाएगा। उसी तरीके से यहाँ पे भी टेम्परेचर जो है वेरी करता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर थे जो आपके टेम्परेचर को डिसाइड करते हैं किसी भी पर्टिकुलर एरिया में, ठीक है। तो दिस इज द चैप्टर, बाकी रेस्ट ऑफ द पार्ट हम कल डिस्कस करेंगे, ठीक है।
एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों के साथ में शेयर करना चाहूंगा कि study iq का live foundation batch that is starting from the thirtieth November. तो आप अपनी इस सिस्टम को, मतलब एजुकेशन को फॉर्मलाइज करना चाहते हो, मतलब प्रिपरेशन को आगे बढ़ाना चाहते हो एमसीक्यूज की प्रैक्टिस के साथ में, अदर फीचर्स के साथ में, तो that is available right here. So you can join the batch by using code Kapil live, और यह आपका बैच जो है वो ज्योग्राफी से ही स्टार्ट होगा, ठीक है। This will be starting from geography itself, ठीक है, यहीं से आपका बैच स्टार्ट होगा। मॉर्निंग एट ए एम से आपकी क्लासेस रहा करेंगे, eighteen triple nine only. You can take admission by using the code Kapil live, right. And similar with the optional geography, optional geography अगर आप प्रिपेयर करना चाहते हो तो आपका एक वीक की क्लासेस हो चुकी हैं। सर्टेनली आप कपिल लाइव का कोड यूज करके आप कोर्स में एडमिशन अभी भी ले सकते हो। यहाँ पे आप जाओगे कपिल भारद्वाज ऑफिशियल पे तो टेलीग्राम पे आपको सभी लिंक्स मिल जाएंगे, जो भी अपडेट्स होंगी, और कपिल भारद्वाज 2022 पे आप मुझसे बात कर सकते हैं, मुझसे जुड़ सकते हैं। चलिए फिर नेक्स्ट लेक्चर में फिर से मिलते हैं। Thank you very much.